हेलो दोस्तों यू एन्ड मी में आपका फिर से स्वागत है आज हम बात करेंगे सोंद्रिय का प्रतीक माने जाने वाली इस्तरी की ना की जहां पर आप इस्तरी की ना को देखकर उसकी ना की सेप को देखकर उसके व्यक्तितों का पता लगा सकते हैं या उसके सावभाव को बया कर सकते हैं आप कैसे बया कर सकते हैं जानिये मेरी इस वीडियो के मादल से दोस्तों क्या आपको पता है जिस इस्त्री की नाक लंबी होगी उसका वैट्ची तो कैसा होगा जिस इस्त्री की नाक लंबी होती है वह इस्त्री अधिक बुद्धिमान होती है और अधिक पुत्रों को जनम देती है लेकिन ऐसी इस्त्री अपने क्रोध प्रकावू नए पाने के कार्ण कभी-कभी बड़ी मुसीबत में फस जाती है या बड़ी मुसीबत में पढ़ जाती है दोस्तों क्या आपको पता है जिस इस्त्री का नाक आगे से लाल होगा उस इस्त्री का व्यक्ति तो कैसा होगा यदि किसी इस्त्री का आगे का भाग अमेशा लाल रहता है तो वह इस्त्री सारीक रूप से निरंतर प्रेशान रहती है लेकिन ये इस्त्री अपने मधूरवानी कारियों के कारण भहुती जल्दी सब की चहती बन जाती है जिस इस्त्री की नाक चप्टी होती है वह सिक्षित होती है लेकिन सिक्षित होने के बाद भी वह अनपडों या गवारों जैसी बात करती है प्रन्तु ये इस्त्री अपने बच्चों का पानपोशन बहुती अच्छे तरीके से बहुती अच्छे धंग से कर सकती है जिस इस्त्री की नाक मोटी होती है वह इस्त्री शोमेशो भाव की होती है ऐसी महिलाई सामाजिक और पारिवारिक रूफ से अधिक मिलनसार होती है दोस्तों क्या आपको पता है बहुत सी इस्त्रियों की नाप पैरट के जैसी या तोते के जैसी होती है ऐसी इस्त्रियों का सबह कैसा होता है ऐसी इस्त्रियों की वानी जो है वो बहुत ही मदूर होती है वो ग्रेलुकारियों में काफी ही दक्स होती है ऐसी इस्त्रियों को प्रिवार में सुक और श्योग हमेसा मिलता रहता है